How to get advance PF. कर्मचारी भविष्य निधि संगठन epfo मेंबर को चुनिंदा स्थिति में पार्शल विड्रॉल एवं भविष्य निधि संग्रह से एडवांस लेने की सुविधा प्रदान करता है। आज हम आपको अपने लेख द्वारा कुछ ऐसी परिस्थितियों के बारे में बताएँगे जिनमें pf राशि का एक निश्चित हिस्सा ही निकाला जा सकता है। epfo मेंबर घर खरीदने या निर्माण करने, लोन भुगतान के लिए दो महीने से वेतन ना मिलने, बेटी, बेटे, भाई, खुद की शादी, परिवार में सदस्य की बीमारी आदि के लिए pf राशि को निकाल सकते हैं। बता दें कि पार्शल विड्रॉल या फिर एडवांस epf किसी भी स्थिति में कितनी राशि निकाली जा सकती है, आज हम आपको इस बात की भी जानकारी देंगे। एडवांस लेने की स्थिति में epfo मेंबर को कुछ मानदंड तय किए गए हैं, उन पर खरा उतरना होगा। एडवांस या पार्शल विड्रॉल के लिए epfo मेंबर पोर्टल पर जाकर pf विड्रॉल फॉर्म के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे सबमिट करें online PF withdrawal application. PF राशि को निकालने के प्रोसेस को आसान बनाने और समय की बचत के लिए epfo ने ऑनलाइन सुविधा को शुरू किया था। epfo पोर्टल पर अप्लाई करने से पहले आपके लिए यह जान लेना जरूरी है कि आपका UAN universal account number activate हो या यूनिवर्सल अकाउंट नंबर को एक्टिवेट करने के लिए आपका नंबर चालू होना चाहिए। आपका अकाउंट आधार, pancard और बैंक डिटेल्स और आईएफएससी कोड के साथ लिंक होना चाहिए। pf निकालने का ऑनलाइन तरीका। एक, सबसे पहले epfo पोर्टल पर जाएं। दो, इसके बाद UAN universal account number, password और कैप्चा कोड डालकर अकाउंट को लॉग इन करें। तीन, इसके बाद मैनेज टैब में केवाईसी विकल्प पर क्लिक कर जांच कर ले कि आधार, pancard और बैंक डिटेल सही और वेरीफाई है या नहीं। चार, केवाईसी डिटेल वेरीफाई करने के बाद ऑनलाइन सर्विस पर जाएं और क्लेम विकल्प का चयन करें। पाँच, क्लेम स्क्रीन पर मेंबर डिटेल, केवाईसी डिटेल और सर्विस डिटेल दिखाई देगी। इसके बाद क्लेम फॉर्म सबमिट करने के लिए प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक करें। छह, क्लेम फॉर्म के I want to apply for में आपको full EPF settlement, EPF part withdrawal, loan advance या पेंशन विड्रॉल विकल्प नजर आएंगे। सर्विस मानदंड की वजह से हो सकता है कि आप pf निकालने या पेंशन निकालने के लिए योग्य न हो, ऐसी स्थिति में आपको यह विकल्प नजर नहीं आएगा।
घर खरीदने या निर्माण की स्थिति में ले सकते हैं एडवांस। epfo जमीन खरीदने के लिए अपने मेंबर्स को अधिकतम 24 महीने की बेसिक वेज और डीए निकालने की अनुमति प्रदान करता है। घर फ्लैट निर्माण के लिए अधिकतम 36 महीने की बेसिक वेज और डीए या ब्याज के साथ एम्प्लॉई और एम्प्लॉयर शेयर या घर निर्माण की कुल लागत जो भी कम हो उसे निकाला जा सकता है। जो कर्मचारी पाँच साल से epfo मेंबर है वही एडवांस के लिए आवेदन कर सकता है। नौकरी की पूरी अवधि के दौरान केवल एक ही बार pf का पैसा निकाला जा सकेगा। एडवांस के लिए कर्मचारी को विज्ञप्ति के अलावा किसी अन्य दस्तावेज की आवश्यकता नहीं होगी। लोन भुगतान के लिए epfo स्पेशल केस में मेंबर को अधिकतम 36 महीने की बेसिक वेज और डी या ब्याज के साथ एम्प्लॉई और एम्प्लॉयर शेयर या लोन की कुल बकाया राशि और ब्याज जो भी कम हो को निकालने की अनुमति देता है। जो कर्मचारी 10 साल से epfo मेंबर है वही एडवांस के लिए आवेदन कर सकता है। पार्शल विदड्रॉल के लिए कर्मचारी को एजेंसी से सर्टिफिकेट की आवश्यकता होगी जो बकाया राशि और ब्याज का ब्यौरा दे। स्पेशल केस में भी मिलेगा एडवांस। कंपनी बंद होने या नौकरी से निकालने जाने या फिर दो महीने से वेतन, स्ट्राइक के अलावा ना मिलने की स्थिति में भी epfo मेंबर एडवांस राशि के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में एम्प्लॉय शेयर और राशि पर मिले ब्याज को निकाला जा सकता है। एडवांस लेने के लिए कर्मचारी को एम्प्लॉयर द्वारा जारी सर्टिफिकेट की जरूरत होगी। मेंबर ब्याज के साथ अधिकतम 50 प्रतिशत राशि को निकाल सकता है। बीमारी में इलाज के लिए कर्मचारी अधिकतम छह महीने के अपने बेसिक और डीए अमाउंट को पूरा निकाल सकता है। कर्मचारी खुद की या परिवार में किसी सदस्य की बीमारी के लिए पैसे को निकाल सकता है। इस उद्देश्य के लिए किसी मेंबरशिप पीरियड की जरूरत नहीं है। शादी के लिए epfo मेंबर खुद की बेटी, बेटे, बहन आदि की शादी के लिए ब्याज के साथ 50 प्रतिशत एम्प्लॉय शेयर pf अमाउंट को निकाल सकता है। ध्यान दें, जो कर्मचारी सात साल से epfo मेंबर है वही pf अमाउंट के लिए आवेदन कर सकता है। उच्च शिक्षा के लिए बेटे या बेटी की उच्च शिक्षा पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए के लिए ब्याज के साथ 50 प्रतिशत एम्प्लॉय शेयर राशि निकाली जा सकती है। जो कर्मचारी सात साल से epfo मेंबर है वही pf राशि के लिए आवेदन कर सकता है। कोर्स से संबंधित सर्टिफिकेट एवं संस्थान द्वारा अनुमानित खर्च का ब्यौरा मुहैया कराना होगा। रिटायरमेंट से एक साल पहले चौवन वर्ष की आयु होने के बाद और रिटायरमेंट के एक साल पहले epfo मेंबर पार्शल विदड्रॉल के तौर पर pf में से नब्बे फीसदी राशि को निकाल सकता है।